सिर्फ हसल कल्चर करते रहोगे और आपको ये नहीं पता चला like why am I doing it, तो क्या फ़ायदा है? क्योंकि शुरू शुरू में ना हर कोई जो भी हसल कल्चर में जाता है ना, they they have that same mentality, मैं सबको दिखा दूंगा, ये सारे लोग तो इन लोगों को कुछ पता ही नहीं है। But what I find is कि ऐसा कुछ है नहीं भाई। हर बंदा ना मतलब like day to day life में बस कोप कर रहा है। Why do you need to like, even अगर आप मेहनत कर रहे हो, बट उस मेहनत को करने के लिए अगर आपको इतना ऑब्नॉक्शियस बनना पड़ रहा है कि आप इतने ज्यादा वियर्ड हो कि आपसे कोई बात नहीं कर रहा है, तो फिर क्या फायदा हुआ उस हसल का? Like why are you even doing it? To be lonely? छी। ऐसे लड़के वही होते हैं भाई जो बड़े हो जाते हैं, पूरे पापा बन जाते हैं और अपने बच्चे को बार बार टोकते रहते हैं, तुम्हारी उम्र में मैंने ये कर लिया था, तुम्हारी उम्र में मैंने ये कर लिया था। अरे फिर बच्चे को कौन बोलता है? अपने दोस्त को बोल के दिखाओ ना, नहीं बोल सकते। मत सुना करो भाई ऐसे ऐसे लोगों से ना, मतलब you can not even change them भाई। उन लोगों का that's how they function 24/7, they're just like कि नहीं भाई, उनके दिमाग में ना कोई बंदा होता है जिसको उनको नीचे दिखाना होता है। अभी रिसेंटली मेरे घर वालों ने मेरे को अल्टीमेटम दिया कि तीन साल और and then you are going to get married. I was thinking about like you know parenting and shit, and मैंने बहुत सारा लाइक पेरेंटिंग के बारे में चीज़ पढ़ी, and the only thing that I realize was कि oh, when you have children you treat them like your friends. I'm going to be a horrible parent if I do that, bhai, because I'm a shitty friend too. I'm a shitty friend. I, I genuinely, I am a shitty friend. People don't like to talk to me. Uh, even my friends, they, they, they just hate me. For example, ये साहिल, ये मेरा दोस्त है, लोग हंसते हैं मुझ पे क्योंकि मैं 25 का होने वाला हूं और ये 18 साल का है, तो उसके चक्कर में मैं इससे ढंग से बात नहीं करता हूं। ऐसा दोस्त हूं मैं। फॉर एग्जाम्पल भप्पा, मेरी बात नहीं होती भप्पा से जब तक पैसों की बात ना हो। बी फ्रेंड्स, मैं अपने बच्चे से बात कैसे करूंगा फिर?